बता दें आपको, Baghpat में 13 परसेंट वोट हो चुका है, छपरौली में 12 परसेंट वोट हुआ है। ये वोटिंग का आंकड़ा आ रहा है। अब से करीब ढाई घंटे हो चुके हैं वोटिंग के। मुजफ्फरनगर में 13 परसेंट, नोएडा में रफ्तार कम है, सात परसेंट वोटिंग हुई है। देर से सो के उठते हैं ऐसा लगता है शनिवार के दिन नोएडा के लोग। तो सुबह नौ बजे तक मुजफ्फरनगर का आंकड़ा आपको बता दिया। Baghpat फिरोजाबाद में नौ बजे तक 12 परसेंट वोटिंग हो चुकी है। मुजफ्फरनगर में अच्छी वोटिंग हो रही है, तेरह परसेंट वोटिंग मुजफ्फरनगर में अब तक हो चुकी है सुबह के नौ बजे तक, यानी कि शुरुआती दो घंटों के अंदर अंदर। जेवर और दादरी में सुबह नौ बजे तक सिर्फ आठ परसेंट वोटिंग हुई है। रवि त्रिपाठी, मुजफ्फरनगर में आप मौजूद हैं इस वक्त, जहां आप हैं वहां कैसी वोटिंग चल रही है और जो लोग आ रहे हैं वो क्या कह रहे हैं, विकास पे वोट दे रहे हैं या फिर नाम पे?
रोहित, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है और बहुत अच्छी चीज़ है, एक अपील है, देखिए अपीलिंग है। ये लड़की आपके सामने दिख रही है, आरती बलियान है, गूंगी है, बोल नहीं सकती है, लेकिन इसने वोट डाला है। वोट दिखाई, देखिए इसने वोट डाला है और इसने वोट के लिए अपील की है कि वोट डालना बहुत ज़रूरी है। इंडिया डेमोक्रेसी में आप लोग आगे निकल के आए, सबसे वोट डालने की अपील ये कर रही है जो बोल नहीं सकती है, बिना बोले इसने वोट डाला है और सबसे अपील है। देखिए तमाम लोग महिलाओं को लेकर आई है, सारी महिलाएं साथ में आई, उनकी माँ भी आई हैं और गांव के तमाम लोग आए, इनकी माँ यहाँ मौजूद है, सब सबने वोट डाला है। सब ये अपील कर रही है कि सबको वोट डालने जरूर आना चाहिए। क्या चाहते हैं आप लोग, कैसी सरकार चाहते हैं?
अच्छी सरकार चाहते हैं, सबका अच्छा काम भला करे। हाँ।
आप लोग कैसी सरकार चाहती हैं माता जी?
जो भी हो अच्छा काम करे और अच्छा नेता हो।
आप लोग क्या चाहते हैं?
हम भी यही चाहें, अच्छा ही चाहें, बुरा तो चाहते नहीं।
देखिए बुरा नहीं चाहते, अच्छा चाहते हैं, अच्छी सरकार चाहिए। बुजुर्ग भी है, नौजवान भी है, देखिए तमाम बुजुर्ग, देखिए ऐसे लोग हैं जो दो पीढ़ियों के लोग आपको दिखेंगे। क्या चाहते हैं चाचा?
हम तो सब बढ़िया बढ़िया नेता चाहते हैं,
बढ़िया सरकार चाहते हैं। आप लोग को क्या कमी है, क्या दिक्कत है?
बोलो। अच्छी सरकार की जरूरत है जी,
अच्छी सरकार की जरूरत
क्या चाहिए?
अच्छी सरकार होनी चाहिए जो कानून पर जो अमल करे, दंग, रात दंगा नहीं होना चाहिए। और जी यहाँ से हमारे गांव में पानी की बहुत समस्या, जोड़ सड़कों पर पानी भरे रहे।
बहुत सारी समस्या आपको दिखाना चाहेंगे रोहित। वोटिंग का आंकड़ा, पुलिस वाले लोग तैनात है यहाँ और देखिए लाइन लगी हुई है, तीन बूथ है यहाँ, तीनों बूथ पर लाइन लगा के सुबह से मतदान हो रहा है। महिला मतदाता भी हैं, पुरुष मतदाता भी हैं, नौजवान और बुजुर्ग सब है। ये एक अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है। बुढ़ाना, ये गाँव बुढ़ाना इलाका बोलता है, बुढ़ाना विधानसभा क्षेत्र, और बुढ़ाना इसलिए भी जाना चाहता है कि जो कलाकार हैं आज की डेट में फिल्म इंडस्ट्री में, नवाजुद्दीन सिद्दीकी इसी इलाके के रहने वाले हैं, तो कलाकारों का इलाका भी है और नेताओं के लिहाज से भी माना कहा जाए तो कादिर राणा जो पूर्व सांसद थे, उनकी पत्नी यहाँ से चुनाव लड़ रही हैं। बीजेपी बीएसपी और सपा तीनों की क- जबरदस्त लड़ाई है इस इलाके में, बुढ़ाना इलाके में, पूरे मुजफ्फरनगर में इसी तरह का समीकरण देखने को मिल रहा है और सब लोग वोट डालने के लिए आ रहे हैं। देखिए मैंने आपको दिखाया कि गूंगी लड़की भी वोट डालने आई और वो भी अपील कर रही है देश के लोगों से कि आप लोग डेमोक्रेसी के लिए वोट डालने जरूर आएँ और वोट डालें।
हम्म।
तमाम लोग यही चाहते हैं कि किसानों को अपना हक मिले, जो उनका अनाज की कीमत जो है वो मिले और समय से मिले, ये चाहिए। तमाम सड़कों की समस्या है, बिजली की समस्या है, पानी की समस्या है, लेकिन सब चाहते हैं कि दंगा भी ना हो, ये भी लोगों की अपील है।
चलिए रवि, वापस आएंगे आपके पास, बहुत बहुत शुक्रिया। फिलहाल वहां से बात करने के लिए मुझे बताया जा रहा है कि आप अब बदल जाएंगे, दूसरे स्थान पर पहुंच जाएंगे, वहां का अपडेट दीजिएगा। ब्रह्म प्रकाश फिलहाल हमारे साथ बुलंदशहर से, ब्रह्म प्रकाश से हम बात करें उसके पहले ये देखिए तीन तस्वीरें हैं। नोएडा में वोटिंग, ग्रेटर नोएडा में वोटिंग, गाजियाबाद में वोटिंग, और आप देख पा रहे हैं गाजियाबाद में बुजुर्ग किस तरीके से जा रहे हैं वोट डालने के लिए। ग्रेटर नोएडा में महिलाएं ज्यादा दिखाई पड़ रही हैं। नोएडा में रफ्तार कम है, सात परसेंट वोट हुआ अभी तक, तो लोगों को अब लगता है कि सुबह हो रही है, साढ़े नौ बज चुके हैं, अब बाहर निकलना शुरू करेंगे लोग और वोट का इस्तेमाल करेंगे, अपने अधिकार का इस्तेमाल करेंगे। ब्रह्म प्रकाश बताइए, आपके पास कुछ वोटिंग की रफ्तार तेज हुई कि नहीं?
रोहित, थोड़ा सा तेज जरूर हुई है, मैं आपको तस्वीरों में ही सीधे दिखा देता हूं, लेकिन उतना वोटिंग तेज नहीं हुआ है जितना दूसरे जिलों की आप बात कर रहे हैं। वेस्ट U P में उन जिलों की जितनी वोटिंग है, आप देखिए अभी थोड़ी देर पहले जरूर थोड़ा सा कतार दिख रही थी, लेकिन अब वो भी खत्म है। लेकिन लोग धीरे, जैसा मैंने कहा था कि सुबह से बहुत ही कम लोग निकले, मौसम चूंकि ज्यादा ठंडा था इसलिए थोड़ा अब धीरे धीरे धूप निकल रही है तो लोग आने शुरू जरूर हुए हैं, लेकिन बीच में ज्यादा आ जा रहे हैं फिर कम जा रहे हैं, इस तरह की स्थिति बनी हुई है। खासकर जब लोगों से रोहित मैं बात कर रहा था तो एक जरूर लोगों को लग, उदास, जो लोग उदास हैं खासकर कैंडिडेट को लेकर कि उनके पास कोई ऐसा विकल्प नहीं है जो जो ज्यादा वो चाहते हैं, क्योंकि चार कैंडिडेट जो मुख्य हैं उनमें से तीन पर क्रिमिनल केसेस हैं, एक पर सत्रह केस हैं, एक पर सत्ताईस केस हैं, तो एक दुविधा वाली स्थिति ये भी एक कारण है जो कहीं ना कहीं लोकल का जो स्थानीय वोटर है वो फील कर रहा है, वो अपनी बात कह रहा था, क्योंकि क्राइम एक बड़ा मुद्दा है इस पूरे इलाके में। एक गैंग रेप चर्चित, बुलंदशहर का गैंग रेप चर्चित केस हुआ था, इसके बाद कई ऐसे मुद्दे हुए हैं। लोग कहते हैं कि खौफ का माहौल शहर में रहता है, निकल नहीं पाते हैं, कानून व्यवस्था की स्थिति खराब है और उनके पास एक बेहतर विकल्प चाहते हैं ऐसे में। और जैसे मैंने बताया कि कैंडिडेट जो है उनमें आपराधिक छवि वाले उम्मीदवार भी उनके सामने है, यानी केस में एक ज्यादा एक कम, एक पर सत्रह एक पर सत्ताईस, इस तरह की स्थिति बनी हुई है। लेकिन उम्मीद कीजिए कि जैसे जैसे दोपहर होगी, धूप तेजी निकलेगी, लोग ज्यादा निकलने शुरू होंगे। फिलहाल सामान्य सी स्थिति है, कोई ज्यादा वोटिंग की स्थिति नहीं है।